मित्रों, मेरी YouTube channel Techeducenter में आप सबका स्वागत है। Analog and digital electronics tutorial lecture के तहत आज के lecture में हम differentiator using operational amplifier के बारे में डिस्कस करेंगे। इसके आगे के लेक्चर्स में हमने इंटीग्रेटर यूजिंग operational amplifier के बारे में डिस्कस किया था। दोस्तों दोस्तों ये tutorial series Gujarat technological university के तहत जो इंजीनियरिंग कॉलेजेस है उसके अंदर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग ब्रांच में ऑफर किया जा रहा subject analog and digital electronics, जिसका सब्जेक्ट कोड है 3130907 के सिलेबस के अनुसार चल रही है। तो दोस्तों, अगर आप गुजरात टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो और आपको ये सब्जेक्ट ऑफर किए जा रहा है तो आपके लिए ये ट्यूटोरियल सीरीज बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगी। तो दोस्तों, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए शुरू करते हैं आज का lecture. Differentiator using op amp. दोस्तों, इंटीग्रेटर यूजिंग op amp में हमने देखा था कि इंटीग्रेटर सर्किट क्या वर्क कर रही थी। जो हम इनपुट वेवफॉर्म दे रहे हैं उसका इंटीग्रेशन करके आउटपुट में हमें वेवफॉर्म दे रही थी। मतलब अगर हम साइन वेव दे रहे थे तो आउटपुट में हमें क्या मिल रहा था, कोसाइन वेव दे मिल रहा था। सिमिलरली अगर हम स्क्वायर वेव दे रहे थे तो आउटपुट में हमें क्या मिल रहा था, ट्रायंगल वेव फॉर्म मिल रहा था। तो सेम वर्क यही करेगा, लेकिन यहाँ पे जो इनपुट सिग्नल हम देंगे उसका डिफरेंशिएटिंग करके ये सर्किट हमें देगी। मतलब अगर हम साइन सिग्नल दे रहे तो कोसाइन सिग्नल, अगर हम स्क्वायर सिग्नल दे रहे तो पल्सिस वेवफॉर्म देंगे। मतलब कि अगर आप स्क्वायर वेवफॉर्म दे रहे हैं ऐसे इनपुट एज ए सर्किट को, तो आउटपुट में आपको एज ए पल्सिस मिलेंगे। ये तो हो गया हमारा इनपुट और ये हो गया हमारा आउटपुट। सिमिलरली अगर आप स्क्वायर वेव दे रहे हो, सॉरी, अगर आप साइन वेव दे रहे हो एज ए इनपुट डिफरेंशिएटर को, तो आउटपुट में आपको क्या मिल जाएगा, कोसाइन सिग्नल मिलेगा। तो अब आपको पता चल गया कि डिफरेंशिएटर का वर्क क्या है। तो और differentiator circuit produce differentiated version of the input voltage applied to it.
अब हम इसकी बात करें तो differentiator सर्किट बेसिक और आइडियल differentiator सर्किट होती है और एक होती है प्रैक्टिकल सर्किट। दोस्तों हमने इंटीग्रेटर में भी दोनों वर्जन्स चेकआउट किए थे, तो आज के लेक्चर्स में भी हम आइडियल differentiator सर्किट चेकआउट करेंगे, जबकि प्रैक्टिकल सर्किट आप पे मैं जस्ट हिंट दे के छोड़ दूंगा। तो शुरू करते हैं circuit diagram of differentiator circuit. ये हो गया हमारा Op amp. यहाँ पे हम इन्वर्टिंग टर्मिनल पे इनपुट दे रहे, लेकिन यहाँ पे हम एज ए रेजिस्टेंस की जगह कैपेसिटर यूज करेंगे। ये हो गया हमारा इनपुट वोल्टेज और हम नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल को क्या कर देंगे, ग्राउंडेड कर देंगे। ये हो गया हमारा फीडबैक रेजिस्टेंस, ये हो गया हमारा C1 और ये हो गया inverting terminal feedback resistance RF। दोस्तों इंटीग्रेटर में यहाँ पे हम क्या यूज कर रहे थे, कैपेसिटर, लेकिन यहाँ पे हम क्या यूज कर रहे हैं, RF। और विद the series connection हम सोर्स के साथ क्या यूज कर रहे हैं, कैपेसिटर यूज कर रहे हैं। तो दोस्तों differentiator का आउटपुट क्या आना चाहिए, V zero is equal to minus R F C one D V in by D T. यहाँ पे differentiator आ रहा है ना, तभी तो ये सर्किट क्या होगी, as a differentiator circuit work करेगी दोस्तों। तो दोस्तों ये तो होगी circuit diagram for the differentiator circuit. अब हम इसके एक्सप्रेशन की बात करेंगे फॉर the output voltage, मतलब अब हम डिराइव करेंगे for expression for the output voltage.
दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे हम करंट को ड्रॉ आउट कर लेते हैं। तो यहाँ से जो करंट पास होगा उसको हम क्या करेंगे, कहेंगे कैपेसिटर्स करंट। ये हो गया हमारा आईबी करंट। सिमिलरली यहाँ पे भी हमारा क्या आ जाएगा, आईबी करंट आ जाएगा और ये हो जाएगा हमारा फीडबैक करंट IF। ठीक है, इसकी डायरेक्शन ऐसे होगी, इसकी भी डायरेक्शन ऐसे होगी। यहाँ पे हम कह सकते हैं आईबी क्या है हमारा ज़ीरो है, क्योंकि हमें पता है आइडियली operational amplifier का जो बायस करंट होता है, बेस करंट, उसको हम क्या होता है, क्या होता है, ज़ीरो होता है। तो यहाँ पे आईबी दोनों में क्या हो जाएगा हमारा ज़ीरो हो जाएगा। नाउ अगर हम इस टर्मिनल को V2 कह दे हैं और इस टर्मिनल को V1, मतलब ये हो गया हमारा इनपुट टर्मिनल V1 और ये हो गया हमारा इनपुट टर्मिनल V2 दोस्तों। तो दोस्तों अगर हम ये नोड की बात करें V2 node पे किरचॉफ्स करंट लॉ की, तो हम क्या कह सकते हैं, यहाँ पे हमारा IC इक्वल टू क्या हो गया, IB plus IF। देखिए यहाँ पे IC हमारा इनवर्ट है और आउट में क्या है, IB और IF। ठीक है दोस्तों, इसे हम कह देते हैं इक्वेशन नंबर वन। Now हमें पता है IB क्या हमारा ज़ीरो है, तो हम करंट थ्रू कैपेसिटर C1 है तो इसको हम कह देते हैं IC1। तो IC1 is equal to क्या हो जाएगा हमारा IF हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमारा IB क्या है, ज़ीरो है। ठीक है दोस्तों, और कैपेसिटर का करंट कोई भी हो तो उसे हम जनरल फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं, IC1 equal to C D V C by D T. ठीक है, तो इसको हम कह देते हैं इक्वेशन नंबर टू। Now अगर हम VC और IC1 की वैल्यू यहाँ पे पुट आउट कर दें तो हमारा सॉल्यूशन यहाँ पे मिल जाएगा V0 के तहत। तो हम इसके लिए पहले क्या करते हैं, VC हमारा क्या है ये, तो VC हमारा है, VC मतलब voltage through the capacitor C1, तो हम कह सकते हैं V in minus V two, V in minus V two, इसे कह देते हैं इक्वेशन नंबर थ्री। और हमारा IC क्या है, करंट थ्रू the capacitance, तो उसको हम क्या कह सकते हैं, IC is equal to C D by D T V in minus V two. क्यों? क्योंकि इक्वेशन नंबर टू एंड थ्री के बेस पे, क्योंकि वी सी क्या है, V in minus V two है, और यहाँ पे वी सी की वैल्यू पुट आउट करेंगे आई सी वन में, तो क्या मिल जाएगा, I C one is equal to C D V C by D T into V in minus V two. ठीक है दोस्तों, अब हम इस इक्वेशन पे आ जाते हैं, इक्वेशन नंबर वन पे। तो यहाँ पे हमारा क्या है, करंट थ्रू the register और फीडबैक रजिस्टर, तो उसको वैल्यू भी हमें मिल सकती है। I F is equal to क्या मिल जाएगा, I F मतलब V two minus V zero upon R F, तो V two minus V zero upon R F. ठीक है दोस्तों, तो अब हम आई सी वन वैल्यू और I F value, इसको हम सपोज इक्वेशन नंबर फोर कह देते हैं, तो हम equation number four and equation number, इसको इक्वेशन नंबर फोर और इसको इक्वेशन नंबर फाइव कह देते हैं, तो फोर एंड फाइव के बेस पे हम कह सकते हैं ये दोनों वैल्यू हमें पुट आउट करनी है यहाँ पे। तो चलो पुट आउट कर देते हैं, तो क्या मिल जाएगा हमें, I C one is equal to I F था, तो आई सी वन की वैल्यू क्या मिली हमें, C one D by D T upon V in minus V two, और I F की वैल्यू क्या मिली हमें, V two minus V zero upon R F. दोस्तों ये कौन सी सर्किट है, आइडियल Op amp की सर्किट है और आइडियल operational amplifier की सर्किट है, जहां पे हमारा V1 is equal to V two is equal to क्या होता है, वर्चुअली ग्राउंड होता है, जीरो होता है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं इस इक्वेशन को सपोज हम इक्वेशन नंबर सिक्स कह देते हैं, तो in equation number six we can put the value of V one and V two. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, D V in is equal to V two की value zero minus V zero by R F. हमें क्या चाहिए, वी जीरो की वैल्यू चाहिए, तो हम आर एफ को यहाँ पे ले जा सकते हैं, तो R F into C one D by D T V in equal to minus V zero. तो we zero क्या हो गया हमारा, V zero is equal to minus R F C one D by D T V in. दोस्तों यहाँ पे माइनस क्यों आया, आपको कमेंट में मुझे बताना है। तो ये तो हो गया expression for the differentiator circuit using the operational amplifier. दोस्तों वापिस एक बार रिवाइज कर लेते हैं।
ये हो गई हमारी सर्किट डायग्राम। यहाँ पे हमने नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पे हमारा इनपुट सोर्स दिया है जिसकी वैल्यू वी इन है। अब हम अगर V2 terminal पे किरचॉफ्स करंट लॉ अप्लाई करें तो हम कह सकते हैं IC is equal to IB plus IF। तो हमने क्या किया, IC1 is equal to IB plus IF। अब IB हमारा क्या है, जीरो है, तो हम कह सकते हैं IC1 is equal to IF। अब IC1 मतलब क्या है, current through the capacitance, उसकी वैल्यू हम पुट आउट कर सकते हैं dVC by dt। और VC क्या है, तो VC हमारा क्या है, वोल्टेज अक्रॉस the capacitor, तो V, V in minus V two, तो ये हो गया हमारा VC। इसकी वैल्यू हम अगेन यहाँ पे पुट आउट कर देंगे तो IC1 हमें क्या मिल जाएगा, C D T by C D V in by C D by D T V in minus V two. और आर एफ क्या है हमारा और I F क्या है हमारा, current through the feedback resistance, तो उसकी वैल्यू क्या है V2 minus V zero upon R F। अब आई सी वन और I F की वैल्यू हम यहाँ पे पुट आउट कर देंगे और V zero को हम एज ए सब्जेक्ट बनाएंगे तो हमें V zero की वैल्यू मिल जाएगी V zero is equal to minus R F C one D by D T V N. तो दोस्तों आज के लेक्चर्स में हमने differentiator using operational amplifier के बारे में डिस्कस किया है। दोस्तों अगर अभी तक आपको थोड़ा सा भी डाउट है तो प्लीज कमेंट मी, जिनसे मैं आपके कमेंट में आपका डाउट सोल्व करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों अब इसकी एडवांटेजेस की बात करें, एडवांटेजेस ऑफ एक्टिव differentiator, तो क्या है, एक तो शार्प आउटपुट आपको मिलेगा, दूसरा एडवांटेजेस है gain can be controlled using feedback resistance, third we can say that sharp frequency response. क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ पे हमने कैपेसिटेंस यूज किया है, उसका रिएक्टेंस किस पे डिपेंड होता है, फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड होता है। अब इसकी डिसएडवांटेजेस की बात करें तो this circuit is affected by noise.
सर्किट क्या है, लेस स्टेबल है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमने कैपेसिटेंस यूज किया है जिसका रिएक्टेंस डिपेंड्स किस पे होता है, फ्रीक्वेंसी पे होता है। मतलब हाई फ्रीक्वेंसी और लो फ्रीक्वेंसी पे क्या सर्किट आपकी लेस स्टेबल हो जाएगी। गेन इंक्रीज आपका हो जाएगा वी थ्री फ्रीक्वेंसी, और output is affected by the parameter parameter of op amp. क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमने आइडियली कंसिडर किया था और आइडियली हमने आई बी हमारा क्या था, जीरो होता है, लेकिन प्रैक्टिकली वो जीरो नहीं होता, तो output will be the affected. And the application की बात करें तो as a high pass filter use कर सकते हैं। फर्स्ट है as a high pass filter, और we can also use in the PID controller. तो दोस्तों आज के लेक्चर्स में हमने डिफरेंशिएटर सर्किट के बारे में डिस्कस किया है। अगर अभी तक आपको थोड़ा सा भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट मी, जिनसे मैं आपके कमेंट में ही आपका डाउट सोल्व करने की कोशिश करूंगा। और दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब की नहीं तो please subscribe it and click on the bell button, जिनसे आपको एनालॉग एंड डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के different different analog and digital electronics tutorial के आने वाले वीडियो लेक्चर्स की अपडेट रेगुलर मिलती रहे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट lecture में। Thank you.